भारत के कानून में डिवार्ट्स को लेकि कई सारे ग्राउंड दिये सक्षन 13 अफ हिंदुमेरिजाट कहता है कि क्रुवल्टी के ग्राउंड पर डिवार्ट्स ले सकते है अगर पती पत्नी दो साथ से अलग रहे हैं डेजर्शन का ग्राउंड है तो हो सकता है अगर कोई पार्टनर एक्स्टा मेरिटल अफेर में अंगेज़ड है और अडिल्ट्री करता है तो भी उसके ग्राउंड पर डिवार्ट्स ले सकते हैं और कई सारे ग्राउंड है लेकिन हमारा एक्स्परिंस यह कहता है कि 10 में से 8 डिवार्ट्स की के केसे इस क्रूल्टी के ग्राउंड पर होते हैं क्रूल्टी यानि कुछ भी तरह की हो सकती है फिजिकल क्रूल्टी हो सकती है मेंटल क्रूल्टी हो सकती है अगर आप अपने पत्ने को पैसा नहीं दें तो वो भी एकनों में क्रूल्टी हो सकती है क्रूल्टी की कोई definition नहीं है क्रूल्टी को हमेशा case-wise case discuss किया गया है आज हम जिस judgment पर वीडियो बना रहे हैं वो इतना शांदार judgment सुप्रिंग कोट ने दिया है जो इस बात को कहता है कि क्रूल्टी क्या है और सुप्रिंग कोट ने एक और बात की वैस्ता कर दिया कि ज़रूरी नहीं है कि कोई ना कोई ground होना चीए divorce का कई बार अगर पती पत्नी में नहीं बनती है तो अभी उस ground पर आप divorce ले सकते हैं आज हम बात करेंगे जज्मन के बारे में क्रूल्टी के ground के बारे में और उस नए ground के बारे में कि अगर आपके partner से नहीं बन रही है तो कैसे आप जल्दी जल्दी उनसे divorce ले सकते हैं Welcome back to channel मैं हूँ आपका अपने अवगिल दोस्ट एड़ोकेट नममनों तो और आप मेरे साथ देख रहे हैं एगल शॉर्ट्स ये वो चैनल है जो आपको जागरुक करता है कानून की हर छोटी से बड़ी जानकारी के साथ शुरू करते हैं आज का ये खास वीडियो आज हम बात कर रहे हैं सुप्रिंग कोर्ट के दोजार 24 के लेंडमार्क जज्मेंट रूपा सोनी वसे कमल नारंड सोनी की जिसके मैं निचे लिंक दे रहा हूँ आप चाहिए तो पूरा जज्मेंट भी पढ़ सकते हैं इस केस के अंदर हजबन और वाइफ की 2002 में शादी होती है उनकी शादी जब आगे बढ़ती है 2006 में उनका एक बच्चा होता है जैसे ही बच्चा होता है ऐसा वाइफ का कहना है कि उसके बाद से उनकी रिलेशन बिगड़ जाते हैं उनकी आपस के जगड़े बढ़ जाते हैं और वो दोनों डिसर्ड कर लेते हैं कि अब हमें एक दूसरे के साथ नहीं रहना दोनों आपस में एक दूसरे पे काफी ऐलिगेशन लगाते हैं इनफेक्ट एक्ट्र मेरिटल अफर्स के ऐलिगेशन लगते हैं अल्टिमेटली वाइफ 498 के एफ़र्स कराती है साथ ही साथ सेक्शन 13 हिंदू मेरिज अट में डिवर्स प्टिशन भी फैमिली कोर्ट में दाती है आपको अपने शेहर के फैमिली कोर्ट में अप्रोच करना होता है वैसे वीडियो हम आगे बढ़ें आपको एक जरूरीन एनॉंस्मेंट दे दूँ कि अगर मैं नीचे लिंक दे रहा हूँ आपके कानूनी समस्या है तो आप मुझसे या मेरी टीम से घर बैटे बात कर सकते हैं एक कॉल पर खेर हम आते हैं वापस ग्राउंड पर तो section 13 में ग्राउंड दे रखें उस पर आप डिवार्च ले सकते हैं उस लेडी ने भी यह किया section 13 में cruelty के basis पर यह कहता है कि मेरे husband मेरे साथ cruelty करता है मुझे डिवार्च चाहिए है लेकिन family court उनकी divorce की petition को खारिज कर देता है इसको challenge करते वे वो lady पोचती है high court लेकिन high court भी उनको divorce petition को खारिज कर देता है और कहता है कि नहीं हम को नहीं लगता कि divorce grant किया जाना चाहिए ultimately matter पोचता है supreme court supreme court पर जब matter पोचता है दौनों party अपने arguments कर लेती है तो Supreme Court को एक fact ध्यानमा आता है और इस पता लगता है कि दोनों party पिछले कई सालों से अलग ही रह रहे है यानि अब इनको साथ रखने का भी कोई sense नहीं है आप सिर्फ उनको force करें तो एक अलग बात है अदर्वाइस ऐसा उनके बीच में कुछ भी नहीं है Supreme Court यहां discuss करता है cruelty की ground को cruelty के बारे में honorable Supreme Court point out करती है कि cruelty क्या है इसको define करना possible नहीं है एक X person के लिए जो cruelty हो सकती हो शायद Y के लिए नहीं हो जो Y के लिए हो वो शायद Z के लिए नहीं हो जायद एक पुरुष के लिए जो cruelty है वो महिला के लिए नहीं हो सकते पर जो महिला के लिए cruelty हो शायद पुरुष के लिए नहीं हो यानि आपको हर case के facts and circumstances को देखना पड़ेगा उस ground पर ही आप desert कर पाएंगे कि cruelty है या नहीं है और रही बात cruelty के कौन प्रूफ करेगा तो burden of proof हमेशा उस person पर होता है जो court के अंदर अपनी याची का यानि petition लेकर आया है कि अगर आपको लगता है कि मेरे साथ cruelty हो यह तो आप अपनी बात को court में लेके जाए और अगर court को लगता है तो वह आपको इस ground पर divorce भी grant करेगा लेकिन यहां से सुपरिंग कोटे का आगे step और बढ़ते और कहती है कि कई बार कुछ grounds mention नहीं भी हो तो हमें समझ में आता है क्योंकि कई बार husband wife साथ रहके भी साथ नहीं रहते हैं कई बार उनकी bonding नहीं होती है कई बार कोई कारण नहीं होता लेकिन फिर भी आपसमन का wavelength match नहीं होती है अब time आगया है कि on the ground of irritable breakdown of marriage पे भी हम अब divorce grant करें यानि दौनों पार्टी अब साथ में नहीं रह सकती है अगर उनकी bonding नहीं है बलही कोई ground नहीं हो और अब कोई point नहीं है उनकी शादी को बचाने का और कोई future लगता नहीं है कि वह वापस साथ में आएंगे तो उस ground पे भी हम divorce grant कर सकते हैं सुप्रिंग कोट ने इस matter में भी यही find out किया कि जब हमें पता लगा कि दौनों पार्टी पुछले कई सालों साल अलग रह रही है तो सिफ एक divorce के एक formal decree का यानि एक formal order का वेट कर रही है अगर वो आ जाएं तो वो दूसरी शादी कर लेंग यह इसके अलावा कुछ भी नहीं बचा है तो ऐसी condition में हम on the ground of irreparable breakdown of marriage पे हम divorce grant करते हैं तो दोस्तों इस सुप्रिंग को जज़्मेंट से बात तो clear हुए कि cruelty को लेकि को definition नहीं और आप किसी भी ground पे अपने cruelty show कर सकते कोट लोगी जैसा आपको लगता है कि आपके husband या आपक कोई ground नहीं है लेकिन फिर भी पती पत्ने का साथ में आना possible नहीं है और अब लगता है कि पिछले कई सालों साल अलग रहे हैं तो इस ground पे भी आप divorce क्ले सकते हैं मज़ों अमीद है आपको यह आज का वीडियो पसंद आया हुगा फिर भी डाउट है निचे लिंक दे रहो आम उससे बात कर सकते हैं मिलेंगे अगली बार इसी तरह की वीडियो के साथ लेकिन उससे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए बैल आइकन दबा दीजिए जैहिन जैभरत